किसे ने बड़े कमाल की बात कही है कि हर चीज का ज्यान नहीं मिलता मॉबाईल के साथ, कुछ देर तो बैठा करो अपने परिवार के साथ मैं हूँ आरजे कारते के बड़ी छोटी सी कहानी दोस्तों आपको सुनाता हूँ मैं एक कहानी एंजली मैं की जो प्राइमरी स्कूल में इंग्लिश की टीचर थी और एक दिन वो अपनी क्लास में थी और उन्होंने क्लास में सारे स्टूडिन्स को एक सिर्प्राइस रही उन्होंने कहा कि आपको एक टॉपिक पर जो ऐसे लिखना है कुछ लाइन सीखनी है और टॉपिक था माई विश मेरी ख्वाहिश कि मैं क्या चाहता है तो सारे बच्चों ने अपने अपना जवाब जो था आंसर शीट में लिख दिया मैं आपको कॉपी सब्मिट कर दी मैं घर आ गई घर आ करके कॉपी चेक कर रही थी और उनके अस्बिंट जो थे वो मुब अपने अपने जो दुनिया में मगत थी जब कॉपी चेक कर रही थी अंजली मैं तो एक कॉपी में जवाब पढ़ते पढ़ते उनके आखों में आसमों और आसमों टब टब गिरने लिए हस्बिंट के एक दों से ध्यान गया कि तुम रो क्यों रही अंजली को पूशन लग ख़ाहिश पर कुछ लिखकर के बताईे और एक बच्चा नहीं कुछ ऐसा लिख दिया जो भाख करके मेरी आखा में नम हो गई है म असमों रहा रहा है को किती हैं बच्चे में ने बच्चन लिखा एकि मैं चाहता हो मरी ख़ाहिश है कि मुबायल चला ले दूर ज़र हमारे घर से बोचे, मेरे दादू मोबाईल चला रहे होते हैं, घर जाता हूँ, दादी मोबाईल चला रहे होते हैं, स्कूल से आता हूँ, खेलूंगा, बात करूंगा, कोई बाती नहीं करता हैं, वह मोबाईल चला रहे हैं, चाचों चाची सब मोबाईल चला रहे हैं, तो मैं वो मुबाइल बनना चाहता हूँ